हेलो, पिछली वीडियो में हमने ये जाना था कि वेब पेज की बैकग्राउंड इमेज को कैसे सेट किया जाता है, इसके बारे में सीखा था। आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि वेब पेज के बैकग्राउंड कलर को कैसे सेट किया जाता है और text color को कैसे अप्लाई किया जाता है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इसकी डेफिनेशन जानते हैं, BG colour attribute in HTML। तो ये इसकी डेफिनेशन है। HTML प्रोग्राम की मदद से किसी भी वेब पेज पर बैकग्राउंड और foreground color चेंज कर सकते हैं। HTML कोड के अनुसार बैकग्राउंड कलर को bgcolor कहा जाता है। एक वेब पेज बनाते समय आप bgcolor का उपयोग कर सकते हैं। bgcolor अनेक प्रकार के हो सकते हैं, जैसे रेड, ग्रीन, ब्लू, येलो आदि। आप कलर कोड का भी उपयोग कर सकते हैं। किसी भी कलर की कोड का उपयोग करने के लिए हैश साइन का उपयोग करना ज़रूरी होता है। जैसे अगर वेब पेज का कलर चेंज करना है, या तो हम रेड लिख सकते हैं या इसका ये जो कोड है इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर वेब पेज का कलर ब्लैक करना है तो या तो हम ब्लैक लिख सकते हैं या हम इस कोड को अप्लाई करेंगे। अगर हम चाहते हैं कि ग्रे कलर यहाँ पे वेब पेज पे अप्लाई करना है तो या तो हम ग्रे लिखेंगे या तो हम हैश और यहाँ पे सिक्स बार हम नाइन लिखेंगे। अगर हम यहाँ पे लाइम कलर अप्लाई करना चाहते हैं वेब पेज पे, या तो हम लाइम लिखेंगे या हम ये कलर कोड अप्लाई करेंगे hash zero zero F F zero zero. और भी बहुत से कलर कोड हैं, उनको भी हम अप्लाई कर सकते हैं। HTML प्रोग्राम दोबारा bgcolor और foreground color बदलने के लिए आप बॉडी टैग के अंदर ही बॉडी bgcolor और इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे डबल क्वाटेशन में लिखेंगे हम कलर का नाम। जैसे कोई भी कलर हो सकता है, जैसे रेड, ग्रीन, येलो आदि। और टेक्स्ट, अगर टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो यहाँ पे हम इक्वल टू लिखेंगे और उसके बाद लिखेंगे कलर नेम, जैसे कि रेड, ब्राउन, येलो आदि लिखना होगा। तो कलर को चेंज करने के लिए या तो हम डायरेक्ट कलर का नेम लिखेंगे या यहाँ पे कलर कोड यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो ऐसा करने पे वेब पेज का कलर चेंज हो जाएगा। इसको हम प्रैक्टिकली नोटपैड को ओपन करके करते हैं। ये हमने नोटपैड ओपन किया हुआ है। सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पे HTML, उसके बाद लिखा हुआ है हेड, उसके बाद यहाँ पे टाइटल लिखा हुआ है। टाइटल में हमने यहाँ पे background colour comma text colour, इसके बाद यहाँ पे टाइटल को बंद करेंगे, इसके बाद यहाँ पे हेड, इसको बंद करेंगे, इसके बाद यहाँ पे बॉडी, और बॉडी के अंदर यहाँ पे लिखेंगे bgcolor. bg का मतलब है बैकग्राउंड कलर, यहाँ पे इक्वल टू, और यहाँ पे डबल क्वाटेशन के बीच में लिखेंगे कलर का नाम या कलर कोड। इसके बाद यहाँ पे बॉडी को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे HTML को बंद किया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम डबल क्वाटेशन के बीच में कलर का नेम लिखेंगे। तो कलर का नेम यहाँ पे हमने लिखा रेड, ये रेड कलर का नेम दिया हमने। तो जब हम वेब पेज को देखेंगे तो उसमें जो है, जो बैकग्राउंड का कलर होगा वो रेड हो जाएगा। तो इसको करके देखते हैं। तो इसके लिए पहले हम यहाँ पे फाइल पे जाएंगे, इसके बाद सेव एज पे जाएंगे, इसको सेव करेंगे। तो कहाँ पे सेव करना है, इसको हम डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे देंगे फाइल नेम, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे। तो फाइल नेम है ए एस, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद एक्सटेंशन लगाएंगे, तो एक्सटेंशन है डॉट एच टी एम एल, ये एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद इसको हम यहाँ पे सेव कर देंगे। तो सेव करने के बाद ये देखो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ए एस नाम की फाइल आ गई है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ये देखो इसको ओपन किया। इसको ओपन करने के बाद ये देखो वेब पेज का जो बैकग्राउंड कलर है ये रेड में आ गया। तो इस तरह से हम वेब पेज का कलर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम यहाँ पे कोड अप्लाई करेंगे रेड का, तब भी ये यहाँ पे रेड ही रहेगा। ये देखो यहाँ पे इसको रेड को मिटाते हैं, इसको मिटाया। मिटाने के बाद इसका जो रेड का कलर कोड है वो है एफ एफ, इसके बाद फोर बार जीरो लिखेंगे, one two three four, four बार जीरो यहाँ पे हमने लिखी। लिखने के बाद ये रेड का कलर कोड है। इसके बाद हम यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। यहाँ पे सेव की। सेव करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो है ये रेड ही रहेगा, क्योंकि ये रेड का कलर कोड है। ये देखो इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं। यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो ये जो वेब पेज की बैकग्राउंड है ये रेड ही रहेगी, क्योंकि ये रेड का कलर कोड है। इसके बाद हम दूसरा कलर अप्लाई करते हैं। यहाँ पे इसको मिटाते हैं, ये इसको मिटाया। अब हम यहाँ पे ग्रे कलर यहाँ पे अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे ग्रे। ये ग्रे लिखा। ग्रे लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे तो ये जो वेब पेज का कलर है बैकग्राउंड का, ये ग्रे में हो जाएगा। इसको करके देखते हैं। फाइल पे गए और इसको सेव कर देते हैं। ये सेव किया। सेव करने के बाद हम इसको जब ये रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो है बैकग्राउंड ये ग्रे कलर में आ जाएगी। ये देखो इसको रिफ़्रेश किया। रिफ़्रेश करने के बाद ये जो कलर है ये ग्रे कलर में आ गया। कलर नेम यहाँ पे इसको डिलीट करते हैं और कलर कोड लिखेंगे तब भी ये ग्रे ही रहेगा। तो ग्रे का कलर कोड है यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे, ये मिटाया। इसके बाद ग्रे का जो कलर कोड है वो है सिक्स बार नाइन, तो यहाँ पे सिक्स बार हम नाइन लिखेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव six. इसके बाद हम यहाँ पे इसको सेव करेंगे। ये सेव पे क्लिक किया तो रिफ़्रेश करने के बाद ये जो बैकग्राउंड है वेब पेज की ये ग्रे में रहेगी। ये देखो इसको रिफ़्रेश किया।
रिफ्रेश करने के बाद ये देखो, ये जो कलर है ये ग्रे में रहेगा। इसके बाद हम यहाँ पे कोई और कलर अप्लाई करते हैं, जैसे यहाँ पे इसको मिटाया, मिटाने के बाद यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे लाइम। ये लाइम कलर नेम हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद हम इसको सेव करेंगे, फाइल पे गए, सेव पे गए। सेव करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो बैकग्राउंड है ये लाइम कलर में चेंज हो जाएगी। ये देखो, इसको यहाँ पे रिफ़्रेश करके देखते हैं। ये रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो, ये जो कलर है ये लाइम कलर में आ गया। इसके बाद इसका कलर कोड यहाँ पे अप्लाई करेंगे, इसको मिटाया तो लाइम का कलर कोड जो है जीरो जीरो, इसके बाद एफ एफ, इसके बाद जीरो जीरो, ये लाइम का कलर कोड है। इसके बाद हम यहाँ पे फाइल पे जाएंगे, सेव पे जाएंगे, ये सेव की। इसके बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे ये लाइम कलर यहाँ पे बैकग्राउंड में रहेगा। इसको यहाँ पे रिफ़्रेश करके देखते हैं, रिफ़्रेश किए, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो, ये जो backgroundcolor है ये लाइम कलर ही है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो बैकग्राउंड है इसमें कुछ हमने लिखा हुआ है उस टेक्स्ट का कलर हमने चेंज करना है, तो इसको कैसे करेंगे। ये कलर कोड है, इसके यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट, ये टेक्स्ट लिखा। टेक्स्ट लिखने के बाद यहाँ पे इक्वल टू लगाएंगे। इक्वल टू लगाने के बाद डबल क्वाटेशन में हम लिखेंगे कलर नेम। तो यहाँ पे हम रेड कलर अप्लाई करेंगे, ये रेड लिखा। इसके बाद डबल क्वाटेशन को बंद करेंगे, ये बंद के माई फर्स्ट वेब पेज ये हमने यहाँ पे लिख दिया। टेक्स्ट इज इक्वल टू यहाँ पे डबल क्वाटेशन में हमने कलर नेम दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है माई फर्स्ट वेब पेज, तो इसका जो कलर है माई फर्स्ट वेब पेज, इसका जो कलर है ये रेड में आ जाएगा। ये देखो लाइम बैकग्राउंड है और इसके ऊपर जो आएगा वो ये आएगा माई फर्स्ट वेब पेज, और इसका जो कलर आएगा वो रेड में आएगा। पहले क्या करते हैं हम एच वन का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम एच वन लिखेंगे, ये देखो ये लिखा। इसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे एच वन को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद ये जो लिखा हुआ है ये बड़े में आएगा। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, फाइल पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। ये सेव पे क्लिक किया, ये सेव हो गया है। सेव होने के बाद अब हमारे पास क्या आएगा, ये कलर कोड हमने कौन सा अप्लाई किया हुआ है, लाइम, तो ये लाइम कलर कोड है। इसके बाद यहाँ पे हमने text color ये रेड यूज़ किया हुआ है, तो ये जो लिखा हुआ है माई फर्स्ट वेब पेज ये यहाँ पे रेड कलर में आएगा। इसको करके देखते हैं, रिफ्रेश पे क्लिक किया, रिफ्रेश पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो बैकग्राउंड है वेब पेज की ये लाइम कलर में आई, और ये जो लिखा हुआ आया माई फर्स्ट वेब पेज ये किस में आया, रेड कलर में। अगर हम यहाँ पे कलर चेंज करते हैं टेक्स्ट का तो यहाँ पे कलर चेंज हो जाएगा। सपोज करो हम रेड की जगह यहाँ पे ब्लैक करते हैं, यहाँ पे इसको रेड को मिटाया, मिटाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे ब्लैक, ये ब्लैक लिखा। ब्लैक लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, फाइल पे गए, सेव पे गए। अब देखो ये जो कलर है माय फर्स्ट वेब पेज, इसका जो कलर आएगा वो ब्लैक में आएगा। तो इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं। ये रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो कलर है टेक्स्ट का, ये ब्लैक कलर में आ गया। तो इस तरह से हम वेब पेज का कलर चेंज कर सकते हैं और टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये जाना कि वेब पेज का कलर कैसे चेंज किया जाता है, text color कैसे चेंज किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।